हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप? I hope आप घर पे अच्छे से होंगे। मेरे बच्चे, आज के लेक्चर में हम एरियाज रिलेटेड टू सर्कल के 10 इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज करेंगे। ये 10 जो एमसीक्यूज हैं ये आपके पूरे चैप्टर को रिवाइज करवा देंगे, जिसमें आपका सेगमेंट का एरिया, जिसमें आपको प्रॉब्लम रहती है, उसका मैं शॉर्टकट फॉर्मूला यहाँ पे बताने वाला हूँ। सेक्टर का एरिया, शेडेड रीजन के जो क्वेश्चंस होते हैं वो भी मैंने लास्ट में 3 क्वेश्चंस रखे हुए हैं। मतलब पूरा चैप्टर आपका रिवाइज हो जाएगा अगर आप ये 10 एमसीक्यूज अच्छे से समझ जाते हो। काफी सिलेक्टिव एमसीक्यूज है, ध्यान से समझना, और मेरे करने से पहले आप इनको ट्राई कर सकते हो। अगर आपको ये आते हैं तो बहुत बढ़िया है, नहीं आते तो ध्यान से देखो, अपनी नोटबुक पे इन एमसीक्यूज को नोट कर लेना, राइट। चलिए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर 1 से, जो कि बहुत ही सिंपल और बेसिक क्वेश्चन है। मेरे बच्चे, देयर आर टू सर्कल्स जिनका रेडियस 7 और 24 है। Radius of the circle having area equal to the sum of areas of two circles is what? हमें एक ऐसी सर्कल का रेडियस फाइंड करना है जिसका area is equal to sum of the areas of given two circles. Simple सी बात है, आपको ये लिखना है pi r square, area of required circle is equal to sum of areas of given two circles. भाई ये कंडीशन आपको अप्लाई करनी है। ये जो स्टेटमेंट लिख रखी है इसको मैंने मैथमेटिकली ऐसे लिख लिया। कैपिटल आर का वैल्यू निकालो, वही आपका आंसर है। मेरे बच्चे इन सब में पाई कॉमन है, पाई कैंसिल हो जाएगा। उसके बाद जो स्मॉल आर, आर वन और are to है, इनका वैल्यू आप डाल दिए यहाँ 7 का स्क्वायर और 24 का स्क्वायर। जब आप इस टर्म को सिंप्लीफाई करेंगे you will get 625, जो कि 25 का स्क्वायर होता है। तो 25 का स्क्वायर है तो मेरे बच्चे कैपिटल आर का वैल्यू आपका 25 आ गया। बेसिक क्वेश्चन है, बड़ा सिंपल है, कई बार कंफ्यूजन होती है बट अभी कोई कंफ्यूजन नहीं, आपने इसको कर लिया बड़े आराम से। चलिए आगे बढ़ेंगे। क्वेश्चन नंबर 2, काफी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है ये, काफी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। कॉस्ट आ जाती है, कई बार परसेंटेज आ जाती है, बच्चे हो जाते हैं कंफ्यूज। कंफ्यूज नहीं होना है, ये क्वेश्चंस भी बहुत सिंपल होते हैं मेरे बच्चे। देखो, cost of fencing a circular field at the rate of this is this. Circular field है तो लो भी सर्कल बना दी। फेंसिंग मतलब सरकमफ्रेंस की बात कर रहा है, ये सरकमफ्रेंस की बात कर रहा है। अगर आप इसको सरकमफ्रेंस को टोटल फेंस करेंगे, फेंसिंग करेंगे पूरे बाउंड्री पे, तो आपको टोटल जो कॉस्ट पड़ेगी 5280 और रेट क्या है 24 पर मीटर। इस इंफॉर्मेशन से हमें इस सर्कल का रेडियस पता चल जाएगा, जो आपको फाइंड करना ही होगा क्योंकि आपको आगे कॉस्ट फाइंड करनी है। Ploughing the field at the rate of 50 पैसा पर मीटर स्क्वायर, कि भाई इस खेत में जब मैं खेती करूंगा उस खेती को करने के लिए खेत को जोतना पड़ेगा, तो भैया उसकी कितना पैसा लग जाएगा।
यानी एरिया की बात हो रही है, आप फील्ड के अंदर आ गए हैं, एरिया की बात हो रही है। तो आपको सिंपली यहाँ पर इस फील्ड का एरिया फाइंड करना है जो कि एक सर्कल है, that is pi r square. Are तो चाहिए ना, तो गिवन इंफॉर्मेशन से आर आ जाएगा। तो पाई आर स्क्वायर एरिया आ गया, इसको आपने कॉस्ट से इंटू करना है। कॉस्ट क्या है, 50 पैसा पर मीटर स्क्वायर। ये जो पैसे दिए है इसको आप रुपीस में चेंज करो, that is one by two rupees पर मीटर स्क्वायर। इस एरिया को आपने वन बाई टू से इंटू करना है, दैट्स ऑल। बस आपको ये रेडियस निकालना है जो बड़े आराम से निकल जाएगा। देखो कैसे, सरकमफ्रेंस का फॉर्मूला क्या होता है सर जी, टू पाई आर, डन। अगर मैं इस सरकमफ्रेंस को 24 से इंटू करता हूं तो इसका क्या मतलब बैठ रहा है, सरकमफ्रेंस को 24 से इंटू किया, ये जो 24 आपको गिवन है, यानी कॉस्ट से इंटू कर दिया, रेट से इंटू कर दिया। तो सरकमफ्रेंस को जब आपने रेट से इंटू किया तो सरकमफ्रेंस को फेंसिंग करने में टोटल कॉस्ट आपने फाइंड कर ली कि उसको कितना खर्चा बैठा, जो कि गिवन है 5280, दैट्स ऑल। ये समझना था आपको। यहां से आपको आर का वैल्यू मिल जाएगा बड़े आराम से। मेरे बच्चे देखो, 2 pi is twenty two by seven, radius हमें फाइंड करना है, एंड हेयर 24 5280। कैलकुलेशन बड़े आराम से करनी होती है, क्योंकि इसमें अगर आप कैलकुलेशन को लेंथ ही ले जाओगे तो फंस जाओगे। जो टर्म्स पहले कैंसिल हो रही हैं और उनको कैंसिल किया करो, वैसे ही चीजें मल्टीप्लाई नहीं करनी है। जैसे मेरे बच्चे ये 24 5280 को कैंसिल कर देगा, 24 टू ज़ा 48, 4 कैरी 48 2, देखो 220, 24 ने 5280 को पूरा कैंसिल कर दिया। फिर यहाँ पे 22 है, ये इसको कैंसिल कर देगा, यहाँ पर आ जाएगा 10। फिर ये वाला 2 इस 10 को कैंसिल करे, यहाँ पे आ जाएगा 5। यहाँ खाली 7 बचा है, 7 को उधर ले जाओ तो 35। अब बताइए रेडियस आ गया 35, बस बच्चे यहाँ वैल्यू डाल दो 22 बाई सेवन पाई का वैल्यू, रेडियस आपने निकाला 35, इसको लिखना आपने दो बार और हाफ से इंटू जरूर करना है क्योंकि आप कॉस्ट फाइंड कर रहे हैं तो रेट से इंटू जरूर करना आपको। सेवन फाइव ज़ा थर्टी फाइव, टू से ये गया इलेवन, इलेवन फाइव ज़ा फिफ्टी फाइव और यहाँ बचा 35। 55 और 35 को आप मल्टीप्लाई करो, you will get the required answer. इतना मल्टीप्लिकेशन आप कर सकते हैं, बीच में और कोई ज़्यादा कैलकुलेशन इसमें नहीं आई। C part is the right answer, 1925 इसका मल्टीप्लिकेशन आ जाएगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ो। क्वेश्चन नंबर 3, ये भी बहुत अच्छा क्वेश्चन है। यहां पर क्या है, ट्रैक की बात हो रही है, सर्कुलर ट्रैक की बात हो रही है। तो कह रहा है inner circumference of circular track is 220। Circumference given हो गया इनर वाले का, और ट्रैक की जो विड्थ है वो 14 मीटर है। Cost of levelling the track, देखो मैं यहाँ पिक्चर बना रहा हूँ, ये इनर सर्कल, ये आउटर सर्कल, तो ये ट्रैक आ गया पूरा आपका। इसको लेवल करने में, लेवलिंग करने में इसको कितना पैसा लगा, रेट दिया हुआ है फिफ्टी पैसा पर मीटर, फिफ्टी पैसा वही बोले तो half rupees per metre square. जो भी आप इसमें कैलकुलेशन करेंगे, एक चीज का आपको ध्यान रखना है कि भाई जो आपको फाइंड करना है, जो ट्रैक का कॉस्ट फाइंड करना है, इसको लेवलिंग का ट्रैक का जो एरिया होगा उसको आपने वन बाई टू से इंटू करना है। अब ट्रैक का एरिया आप कैसे निकालोगे, ये रिंग जैसा है ना, ये रिंग जैसा है, तो रिंग का एरिया आप कैसे निकालते हो, outer circle minus inner circle. देखो आप रिंग का एरिया कैसे निकालते हो, outer circle minus inner circle, तभी तो ये ट्रैक का एरिया आएगा। ये सब करोगे, इंटू किससे करना है, वन बाई टू से। ये मत भूल जाना वन बाई टू से इंटू करना, क्योंकि आप टोटल कॉस्ट फाइंड कर रहे हो उसको लेवलिंग में। तो मेरे बच्चे पाई कॉमन, पीछे R square minus R square बचेगा, उसको लगाएँगे identity A plus B A minus B, बाहर आ गया वन बाई टू। आपको सिर्फ कैपिटल आर और स्मॉल are का वैल्यू चाहिए, जो बड़े आराम से आप निकाल लेंगे। मेरे बच्चे इनर सरकमफ्रेंस वो गिवन आपको टू टू जीरो, यानी टू पाई आर गिवन है, that is to to zero. यहां से आपको आर का वैल्यू मिलेगा, छोटे वाले आर का, यानी ये वाला वैल्यू आपको मिलने वाला है, ठीक है, छोटा आर। तो यहाँ सब कैंसिल हो ही रहा है, टू से ये चला गया ट्वेंटी टू, टेन आ गया, ये यहाँ से चला गया फाइव आ गया, आर आ गया थर्टी फाइव, थर्टी फाइव हो गया इनर रेडियस। अब बताइए कैपिटल रेडियस कितना होगा, यानी बड़ी वाली सर्कल का रेडियस कितना होगा। यार इसमें सिर्फ विड्थ ऐड कर दो, थर्टी फाइव में विड्थ ऐड कर दो जो कि फोर्टीन दी हुई है, टोटल होगी फोर्टी नाइन। तो थर्टी फाइव और फोर्टी नाइन को बस आपको प्लस करना है एक बार और एक बार माइनस करना है और यहाँ वैल्यूज डाल देनी। तो मैं यहाँ डायरेक्ट लिख रहा हूँ ट्वेंटी टू बाई सेवन, बड़ा आर छोटा आर, इनको प्लस करो तो ये बैठेगा टोटल एटी फोर, इनको माइनस करो तो ये बैठेगा आपका फोर्टीन, और हाफ से इंटू करना है, कैंसिल वैंसिल कर दो, यहाँ चला गया टू, ये कैंसिल हो गया, तो आपके पास बच रहा है twenty two into eighty four. Twenty two और एट्टी फोर को जब आप मल्टीप्लाई करोगे you will get the required answer. अब मल्टीप्लिकेशन में क्या आएगा, you can see A part आपका बैठेगा यहाँ पर, ठीक है। I hope ये मल्टीप्लिकेशन आप कर सकते हैं बड़े मस्त तरीके से, शॉर्टकट भी आपको सिखा रखे हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्थ बहुत ही बेसिक क्वेश्चन है, सेक्टर का एरिया फाइंड करना है, सिंपल। एंगल आपका सिक्सटी डिग्री का है, रेडियस आपका सेवन। अब सेक्टर का जो एरिया है that you know theta by three sixty pi r square. Theta यहाँ पे सिक्सटी है, डिवाइड में three sixty, twenty two by seven, radius is seven. I hope इसकी आप कैलकुलेशन कर सकते हैं। सेवन सेवन ये सब कैंसिल होता जा रहा है, it is eleven, seventy seven by three, D part is answer. Basic question रखा है ताकि फॉर्मूला हमारा रिवाइज हो जाए। क्वेश्चन नंबर फाइव, ये काफ़ी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, काफ़ी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, क्योंकि इसमें आपको सेगमेंट का एरिया फाइंड करना है। अब सेगमेंट का एरिया आप कैसे फाइंड करते हो? आप सेक्टर में से ट्राइंगल माइनस कर रहे होते हो। अब करो यहाँ पे ट्राइंगल माइनस, <laughs> एंगल 30 डिग्री का डाल दिया उसने, 120 डिग्री वाला तो डिलीट है, लेकिन 30 डिग्री का एंगल आ गया तो ट्राइंगल का एरिया कैसे निकालोगे? देखो ये आपके पास आ गई सर्कल, ये आर्क जो सेंटर में एंगल बना रही है यहाँ पर, इस क्वेश्चन को आप पढ़ लो बड़े आराम से। ये एंगल 30 डिग्री का आ गया, यहाँ पर आपका ये कॉर्ड बना देता हूँ, ये आपकी सेगमेंट आ गई। इस सेगमेंट का एरिया पूछ रहे हैं निकालने के लिए, तो सेक्टर में से आपको ट्राइंगल माइनस करनी है ना, तो जिस ट्राइंगल में 30 डिग्री का एंगल है, सेंट्रल वाला 30 डिग्री का एंगल है, उस ट्राइंगल का एरिया आप कैसे निकालोगे बताओ जल्दी। वही परपेंडिकुलर बनाओगे, फिर ट्रिग्नोमेट्री लगाओगे, तो उतना करेंगे तो बहुत टाइम चला जाएगा। एक यार फॉर्मूला याद रखो जो भी मैं लिखने वाला हूँ सेगमेंट का, it is applicable to all the angles, चाहे वो 30 डिग्री हो, 45 डिग्री हो, 60 डिग्री हो, 90 डिग्री हो, कोई भी सेंट्रल एंगल आ जाए ना, बस ये फॉर्मूला अप्लाई करना जो मैं लिखने वाला हूँ। इसी फॉर्मूले से सेगमेंट का एरिया निकालना, that is R square theta by 360 pi. यहां तक मैंने सेक्टर का एरिया लिखा है, देखो आर को मैं अंदर मल्टीप्लाई करूंगा ना तो theta by 360 pi r square area आएगा। ये मैंने सेक्टर का ही लिखा हुआ है एरिया, इसमें से माइनस करना आपको one by two sine theta, बस ये याद रखो, one by two sine theta minus करना है। ये जो दिख रहा है आपको, ये जो one by two sine theta है, आर स्क्वायर को अंदर मल्टीप्लाई करेंगे, ये ट्राइंगल का एरिया निकल जाता है। अब एंगल यहाँ 30 डिग्री हो, 45 डिग्री हो, 60 हो, 90 हो, कुछ भी हो, ये फॉर्मूला आप याद रखिए। बड़ा मस्त क्वेश्चन है ये। आर, आर जो है 21 है, इसको आप लिख लो R square like this. Theta आपका यहाँ पर 30 डिग्री है, तो thirty by three sixty pi का value you take twenty two by seven, one by two sine thirty degree, है ना। कितना मस्त क्वेश्चन है। साइन 30 डिग्री का वैल्यू आपको पता है वन बाई टू होता है। अगर यहाँ 120 डिग्री भी आ जाए तो साइन 120 डिग्री, बस एक वैल्यू याद रखनी है आपको कि साइन 120 डिग्री जो होता है ना वो रूट थ्री बाई टू होता है। टेंथ में तो आप सीखते नहीं हो, लेकिन मैं आपको बता रहा हूँ, आप इसको याद रख लो। साइन 120 डिग्री का value root three by two होता है। ओलंपियाड्स वगैरह एनटीएससी में आप बैठे हो, वहां पर अगर 120 डिग्री, डिग्री का एंगल आ जाता है तो साइन 120 डिग्री का जो वैल्यू रूट थ्री बाई टू होता है। तो जब यहाँ 120 डिग्री डालोगे ना साइन 30 की जगह साइन 120, तो रूट थ्री बाई टू डालना बस आपको यहाँ पर, तो 120 डिग्री वाला एंगल भी बड़े आराम से निकल जाएगा। ठीक है, सेगमेंट का एरिया, बस इसकी कैलकुलेशन कर दो बच्चे, जो कैंसिल हो रहा है उसको करो, टाइम ज़्यादा नहीं लेना है, ध्यान से करना है कैलकुलेशन, ओवर राइटिंग मिस्टेक नहीं करनी है। ये हो गया आपका 12 से चला गया, यहाँ पर आपका 6 आ गया, यहाँ पर आपका 11 आ गया, ये सब यहाँ कैंसिल हो गया। साइन 30 डिग्री का वैल्यू यहाँ पर जब आप डालोगे ये वन बाई टू आ गया। ठीक है, ये साइन 30 डिग्री का वैल्यू मैंने वन बाई टू डाल दी, तो टोटल आपके पास बच रहा है यहाँ पर twenty one into twenty one, और अंदर हमारे पास बच रहा है यहाँ पर इलेवन और यहाँ पे सिक्स और सेवन, यहाँ पर आ रहा है वन बाई फोर। तो यहाँ वन बाई सिक्स और वन बाई फोर दोनों में वन बाई टू कॉमन है, वो आप ले लो कॉमन। जितना आप कॉमन लोगे ना कैलकुलेशन उतनी सिंपल होती जाएगी। तो सिक्स और फोर में टू कॉमन था ना डिवाइड में, वो ले लिया बाहर। यहाँ इलेवन, यहाँ बचेगा थ्री, यहाँ बचेगा सेवन। अब सिक्स में से टू चले थ्री बचे ना, थ्री सेवन से ट्वेंटी वन, देखो ट्वेंटी वन लिख लिया मैंने यहाँ पर। Minus one by one by four में से वन बाई टू मैं बाहर ले गया, यहाँ पे टू बचा होगा। तो जितना आप कॉमन वगैरह लोगे, कैंसिल वैंसिल करोगे, उतना सिंपल रहेगा। ट्वेंटी वन और टू का एलसीएम लो, मैं मल्टीप्लाई भी नहीं कर रहा हूँ इसको, ट्वेंटी वन इंटू टू कर रहा हूँ मैं, फोर्टी टू नहीं लिख रहा हूँ, क्योंकि मेरे को पता है एलसीएम लेने के बाद ये ट्वेंटी वन ट्वेंटी वन कैंसिल हो जाएगा। ठीक है, एलसीएम लिया ऐसे, यहाँ पर आ गया ट्वेंटी टू, यहाँ पर आपका आ गया ट्वेंटी वन, तो टोटल आपका आ गया ट्वेंटी वन, ट्वेंटी टू में से देखो ट्वेंटी वन गया, कितना सिंपल हो गया, यहाँ पर खाली वन बचा और नीचे आपका फोर आ रहा है, टू टू ज़ा फोर, तो ट्वेंटी वन बाई फोर आपके पास सेगमेंट का एरिया आ गया। अब इसमें से अगर कोई ऑप्शन मैच नहीं कर रहा है तो मतलब आपका है none of these, that's all. आप नोटिस करें, ध्यान दें कि मैंने कैलकुलेशन कैसे की और सेगमेंट का एरिया मैंने कौन सा अप्लाई किया। आपको यही फॉर्मूला याद रखना आपके टर्म वन एग्जाम के लिए, बड़ी जल्दी ये क्वेश्चन मतलब निकलेगा इस फॉर्मूले से। ठीक है, question number six simple questions में है, shaded area you have to find. एक सेक्टर है, ठीक है, उसमें एक छोटा सेक्टर और बना दिया अनशेडेड, तो बड़े सेक्टर में से सिर्फ आप अनशेडेड जो छोटा वाला सेक्टर है वो माइनस कर दो। पूरा डिटेल में बताता हूँ। Theta by three sixty pi r square, ये बड़ा वाला sector, theta by three sixty pi r square, ये छोटा वाला सेक्टर, दोनों में थीटा बाई थ्री सिक्सटी और पाई कॉमन है, पीछे r square minus r square. जब मैंने एनसीईआरटी सॉल्व कराई थी आपको, ये सारे शॉर्टकट वहां पर मैं डिराइव करके आपको बता चुका हूँ। A plus B and A minus B, ये आप डायरेक्ट याद रखो, इसको तो मैंने ऐसे करके दिखाया ना, ये याद रख लो। जब भी आपको outer sector minus inner sector करना हो तो डायरेक्ट ये फॉर्मूला है, दोनों रेडियस का सम और डिफरेंस, दोनों रेडियस का सम और डिफरेंस और थीटा बाई थ्री सिक्सटी पाई बाहर, बस वैल्यूज डाल दो। थीटा कितना है thirty degree, divide by three sixty, pi you can take twenty two by seven, दोनों रेडियस को प्लस कर दो, एक फोर्टी टू है दूसरा फोर्टीन है, फोर्टी टू और फोर्टीन को प्लस करेंगे ये आएगा फिफ्टी सिक्स। उसके बाद फोर्टी टू और फोर्टीन को माइनस करो, फोर्टी टू और फोर्टीन को माइनस करोगे तो ये आएगा आपका थर्टी टू। ठीक है, फोर्टी टू में से फोर्टीन, बारह में से चार, सर जी आठ आ गया, सॉरी <laughs> एट आएगा, एट, बारह में से चार आठ, यहाँ पर आ गया थ्री, थ्री में से वन, ट्वेंटी एट, थर्टी एट लिख दिया मैंने, कैंसिल कर दो अब, जीरो जीरो, ये आ गया ट्वेल्व, तो सेवन ने इसको काटा फोर, फोर ने इसको काटा थ्री, तो टोटल आपके पास आ रहा है ट्वेंटी टू, फिफ्टी सिक्स और बस डिवाइड में थ्री बच रहा है, दैट्स ऑल। बस इसको कैलकुलेट कर लो कितना बैठेगा, जो भी बैठेगा उसके अकॉर्डिंग अपना राइट ऑप्शन लिख देना। ट्वेंटी टू और फिफ्टी सिक्स को आप मल्टीप्लाई कर सकते हो। Question number seventh, in the given figure the shaded area. अब कई बार यहाँ कंफ्यूजन होती है, उसने बीच में कॉर्ड टाइप भी बना दी, तो बच्चे ऐसे ये वाला भी कई बार निकाल के आ जाते हैं। नो बच्चे, ये पूरा एरिया निकालना है कंप्लीट। तो ये कौन है? सेक्टर। कौन है ये? सेक्टर। सेक्टर का एरिया निकालना है बस आपको। Theta by three sixty pi r square. अब यहाँ पर एंगल वन ट्वेंटी डिग्री का है तो कोई दिक्कत नहीं है यार, वैल्यू डालनी है, सिंप्लीफाई करना है, कोई इतनी बड़ी कैलकुलेशन नहीं है। One twenty, three sixty, pi twenty two by seven and radius is fourteen, that's all. I hope इसकी आप कैलकुलेशन कर सकते हैं। यहाँ थ्री आ गया, सेवन टू ज़ा forty four into forty divide by three, इसका जो भी मल्टीप्लिकेशन आएगा उसके अकॉर्डिंग आपका राइट ऑप्शन बैठ जाएगा। आई होप इसके आगे आप कर सकते हैं, काफ़ी सिंपल है। ना तो क्वेश्चन नंबर एट्थ, काफ़ी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है ये, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, छोटा सा क्वेश्चन है। आपको यहाँ पर इस सेगमेंट का एरिया फाइंड करना है। जो मैंने अभी आपको फॉर्मूला बताया बस वो लगाओ, आर आर है, आंसर आर में निकलेगा। देखो आर स्क्वायर बाहर है, यहाँ पर आपका theta by three sixty pi और यहाँ पर है one by two sine theta. आपको सिर्फ थीटा का वैल्यू डालना है मेरे बच्चे। थीटा है यहाँ पर नाइन्टी डिग्री और पाई में ही रखना आंसर, ज़्यादातर पाई में है, और साइन नाइन्टी, अब साइन नाइन्टी कितना होता है वन, वो चला जाएगा, ये सब कैंसिल हो गया, वन बाई फोर यहाँ पे पाई, साइन नाइन्टी वन होता है, यहाँ पर वन बाई टू आ गया, दोनों का एलसीएम बच्चे फोर आ गया, तो यहाँ पर आएगा पाई माइनस टू, तो it is r square by four pi minus two. अब देखो r square by four pi minus two है कहीं, pi minus two r square बाहर divide by B part is answer, that's all. ये वाला सेगमेंट का एरिया याद रखना यार, यही आपको अप्लाई करना है, बार बार बता रहा हूँ मैं आपको। Question number ninth, area of the shaded region. अब देखो ये भी कुछ ऐसा डायग्राम आता है, बच्चे बोलते हैं ये पता नहीं क्या बना दिया। अरे भाई बहुत सिंपल है, बहुत सिंपल है। देखो ये जो ये वाला पार्ट है जिसको मैं इसे हाईलाइट कर रहा हूँ, ये हो गया आपकी सेमी सर्कल जिसका डायमीटर 28 है, तो रेडियस हो गया 14। इस सेमी सर्कल में से दो अनशेडेड माइनस कर दो, दो अनशेडेड माइनस कर दो, वो जो दो अनशेडेड है वो भी सेमी सर्कल्स हैं, वो जो सेमी सर्कल्स हैं उनका रेडियस कितना होगा, उनका जो डायमीटर है वो 14 है, ये, ये 14 है। बड़ी का जो रेडियस है छोटी का वो डायमीटर है, छोटी का जो डायमीटर है उसका हाफ करो और रेडियस आ जाएगा, रेडियस इसका 7 आ जाएगा। बस इतना समझना आपको, ठीक है। छोटी सर्कल्स जो है, छोटी जो सेमी सर्कल्स हैं उनका जो रेडियस है वो 7 है, और जो बड़ी सेमी सर्कल है उसका जो रेडियस है वो 14 है।
तो आपको अनशेडेड शेडेड चाहिए तो आप लिखो सीधा required area pi r square, this is circle, इसको हाफ से इंटू किया, सेमी सर्कल बड़ा वाला माइनस दो छोटी सेमी सर्कल जो कि मिलकर एक सर्कल बन जाएँगी। ये दो सेमी सर्कल जो कि सेम हैं, दोनों मिलकर एक सर्कल बन जाएँगी, ठीक है। सर्कल का एरिया माइनस करना आपको पाई आर स्क्वायर, अलग अलग करने की जरूरत नहीं है, टाइम चल जाएगा। ऐसे अंडरस्टैंड करें, दो सेमी सर्कल एक सर्कल बन जाता है, तो सर्कल का एरिया माइनस कर दिया, आर हमने छोटा वाला लेना है। Half, uh, here pi you can take common, one by two capital R, मैंने आपको बताया अट्ठाईस का हाफ कर दो फोर्टीन, पाई बाहर हो गया, छोटा आर, छोटी सेमी सर्कल का रेडियस, डायमीटर उनका फोर्टीन है, हाफ कर दो सेवन, तो it is seven into seven. बस इसकी आपको कैलकुलेशन करनी है, ये सब कैंसिल हो गया, it is seven pi fourteen into seven, ये बच रहा है और यहाँ बच रहा है सेवन इंटू सेवन। मल्टीप्लाई करने से बेटर है कि आप पहले तो सेवन ले लो कॉमन, पीछे आपके पास बच रहा है फोर्टीन, यहाँ बच रहा है सेवन, देखो और सिंपल हो गया। अब पाई का वैल्यू डालो twenty two by seven, fourteen में से सेवन सेवन, ये सब कैंसिल हो गया, देखो बड़े आराम से हो गया। I hope आप सेवन और ट्वेंटी टू को मल्टीप्लाई कर सकते हो, तो जो भी मल्टीप्लाई करके आ गया that is your required answer, D part आएगा इसका। Okay, now the last question, ये भी काफी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, इसमें भी कंफ्यूजन होती है। आपको क्या करना है, इसमें शेडेड एरिया चाहिए, पूरा शेडेड एरिया चाहिए। सामने दिख रहा है ये सेक्टर है, ठीक है, जिसमें एंगल नाइन्टी डिग्री का, यानी ये क्वाड्रेंट बन गया, क्वाड्रेंट बन गया। क्वाड्रेंट में से आपको ये अनशेड, शेडेड, अनशेडेड वाली ट्राइंगल माइनस करनी है, लेकिन उसके लिए पहले जब आप क्वाड्रेंट का एरिया निकाल रहे होंगे तो उसका रेडियस चाहिए ना। क्वाड्रेंट का एरिया जब आप निकाल रहे होंगे उसके लिए आपको रेडियस चाहिए। तो रेडियस कितना है, रेडियस यहाँ पर गिवन नहीं है, radius you have to find. कुछ नहीं करना, ये जो सेंटर दिख रहा है ना सर्कल का, इसको यार इस सी पॉइंट से ज्वाइन करो, यहाँ से आपका रेडियस आएगा, क्योंकि ये सेवन है, ये भी सेवन है। पाइथागोरस थ्योरम लगाओ तो ये रेडियस आ जाएगा आपके पास। तो पाइथागोरस थ्योरम लगाओगे तो सेवन का स्क्वायर सेवन का स्क्वायर, तो इसको ऐसे लिखो ट्वाइस ऑफ सेवन का स्क्वायर, ठीक है। ये आपका हाइपोटेन्यूज आ गया, यानी ओसी का स्क्वायर आ गया। तो ओसी निकालना होगा तो इसके ऊपर रूट चढ़ा दो, सेवन बाहर रूट टू, तो ये जो आया ये रेडियस आ गया सर्कल का, यानी उस क्वाड्रेंट के लिए रेडियस बैठ गया। अब कैलकुलेशन बड़े आराम से कर सकते हो। Here I am doing calculation. देखो क्वाड्रेंट का एरिया कितना होता है, वन बाई फोर सर्कल का area, one by four circle का एरिया माइनस ट्राइंगल, ट्राइंगल आपको पता है नाइंटी डिग्री का एंगल है तो one by two base into height लगा देंगे, तो base into height seven seven ही यहाँ पर डन। अब दोनों में कॉमन कुछ दिख रहा है सर, हाँ वन बाई टू कॉमन दिख रहा है, तो ले लो वन बाई टू कॉमन, लो भाई वन बाई टू कॉमन। पाई का वैल्यू डाल दूं, ट्वेंटी टू बाई सेवन डाल दिया। कैपिटल आर का स्क्वायर यानी इसका स्क्वायर, इसका स्क्वायर कैपिटल आर रख लो, इसका स्क्वायर सेवन रूट टू का स्क्वायर। अब देखो सेवन रूट टू का स्क्वायर, तो इसको कैसे लिखोगे, seven root two multiply seven root two, तो ये बनेगा seven into seven into two. तो वही मैं यहाँ पे डायरेक्ट लिखता हूँ seven into two into two, सेवन दो बार, सेवन दो बार, ठीक है, root two root two two हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर वन बाई टू मैं बाहर ले चुका हूँ, वन बाई टू लिया था ना, यहाँ पर भी तो वन बाई टू बचेगा, यहाँ पर आएगा आपका सेवन इंटू सेवन। अब देखो बड़ी सारी चीज़ें और भी कॉमन दिख रही हैं मेरे को, दो सेवन तो पहले ही बाहर दिख रहे हैं, लो भाई बाहर आ गए, टू ने ट्वेंटी टू काटा इलेवन, तो यहाँ पर मेरे पास बच रहा है इलेवन इंटू टू, ठीक है, और डिवाइड में सेवन, वो सेवन मैंने बाहर लिया था वो कैंसिल हो जाएगा यहाँ पर, माइनस वन, दैट्स ऑल। अब सेवन ले लो एलसीएम, सेवन ले लो यहाँ पर एलसीएम, यहाँ आ गया eleven into two twenty two minus seven, ये सेवन सेवन भी कैंसिल हो गया, पीछे बचा सेवन बाई टू बाहर, ट्वेंटी टू, ये ट्वेंटी टू और ये सेवन करो माइनस, सर ये फिफ्टीन आ गया, सर ये तो हो गया सब कैंसिल वैंसिल, फिफ्टीन सेवन जा सेवन फाइव जा thirty five, three carry it is ten upon two, one hundred five को टू से डिवाइड करो, सर ये ऑप्शन तो कहीं दिख नहीं रहा बिल्कुल भी, यहाँ पर कोई भी ऑप्शन नहीं है, D part is the right option, ठीक है। ये आएगा आपका फिफ्टी, नहीं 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 फिफ्टी टू पॉइंट फाइव, सॉरी मैं क्या कर रहा हूँ, फिफ्टी टू पॉइंट फाइव, ठीक है, वन हंड्रेड फाइव का जो हाफ है इट इज़ फिफ्टी टू पॉइंट फाइव। तो बच्चे ये थे आज के टेन क्वेश्चंस, सभी क्वेश्चंस बहुत इंपॉर्टेंट थे, प्रैक्टिस कर लो। नेक्स्ट लेक्चर में और मैं टेन एमसीक्यूज लेके आऊँगा इसी चैप्टर के। Thank you.